एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं tata motors स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के जहां कुछ ब्रेकिंग न्यूज आ रहा है सपोर्टिव गवर्नमेंट के तरफ से, वहीं कुछ बैड न्यूज़ भी हैं। दोनों न्यूज़ के साथ साथ स्टॉक के टारगेट और स्टॉप लॉस को भी जानेंगे। सबसे पहले तो आपको बता दें कि यूरोप में जो कंपनी का विस्तार था उसके बाद से कन्फ्लिक्शन कन्फ्लिक्ट ऑफ रशिया और यूक्रेन का मैटर आया। उसके बाद आपने देखा कि शॉर्टेज ऑफ चिप के कारण इस स्टॉक में कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड रहा। हालांकि कंपनी ने एक ऐलान किया है, आज लगभग तीन घंटे पहले की बात है कि वो एक ही रिमोट प्रोवाइड करेगी एक कार के साथ, क्योंकि शॉर्टेज ऑफ चिप के कारण। और साथ में ही आपको पता ही हो कि आज से दो तीन दिन पहले जो जो इन्वेस्टर थे उनका मीटिंग हुआ था, एनालिस्ट राकेश झुनझुनवाला भी उसमें अटेंड किए थे। उसके साथ ही कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट ने लगभग नौ नौ मार्च को एक मीटिंग रखा गया जिसमें नीति आयोग और वित्त मंत्रालय सभी को मौजूद थे कि जितने भी प्राइवेट व्हीकल के अलावा जितने भी गवर्नमेंट व्हीकल हैं उनको लगभग 2050 तक 70 परसेंट व्हीकल को इलेक्ट्रिक व्हीकल कर दिया जाएगा और 2023 तक लगभग ये स्टार्टिंग शुरू हो जाएगी और जितने भी पेट्रोल या सीएनजी वाले जितने भी गाड़ी हैं उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। और जैसे कि आपको पता ही है 90 percent market share Tata Motors own करती है, तो directly one of the biggest beneficiary होगी इस रिप्लेसमेंट का। और साथ में ही इस समय अगर टेक्निकली इस स्टॉक को देखें तो जिस प्रकार से लास्ट ट्रेडिंग सेशन में चार सौ आठ सात आठ के प्राइस से कम बैक करते हुए दिखा, 418 के आसपास का क्लोजिंग एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग था। हालांकि थोड़ा बहुत करेक्शन इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म में दिख सकता है। 400 के आसपास का प्राइस एक गोल्डन बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी और कल के इंट्राडे में 422 के ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तो 442-45 के टारगेट के लिए 416-17 के स्टॉप लॉस को लेकर के ले सकते हैं। बाकी मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए 400 390 के आसपास का प्राइस एक गोल्डन बाइंग अपॉर्चुनिटी है, जहां डबल टारगेट यानी 800 प्लस टारगेट के लिए विद इन वन ईयर के लिए आप होल्ड कर सकते हैं।